सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है गमक किसे कहते हैं, क्योंकि इससे पहले हम जितनी भी डेफिनेशन कर चुके हैं उन सभी में मैंने बार बार जिक्र किया कर्ण मीड खड़का मुर्की में कभी गमक के एक प्राचीन प्रकार है, इसे गमक प्राचीन गमक का प्रकार है, स्वतंत्र नाम दे दिया गया। तो बार बार गमक का जिक्र हुआ तो हम पढ़ लेते हैं गमक किसे कहते हैं। संस्कृत में एक श्लोक आता है, स्वरस्य कंपो गमक है स्रोत है चितम सुखाव है। श्लोक दोबारा सुनिएगा, गमक के लिए श्लोक आता है, स्वरस्य कंपो गमक है स्रोत है स्रोत्र है चितम सुखाव है। अर्थात गंभीरता पूर्वक स्वरों का उच्चारण करना ही गमक कहलाता है, जिसे सुनकर जिसे सुनकर प्राणी के मन में जिसे सुनकर मन को शांति मिलती है, मन को अच्छा लगता है, मन को आकर्षित लगता है, मन को आकर्षित करता है, मन का जो रंजन करे वही गमक कहलाता है। गंभीरता पूर्वक स्वरों का उच्चारण करना ही गमक कहलाता है। इसकी उत्पत्ति संस्कृत भाषा के गम धातु से हुई है, जिसका अर्थ है चलना, गति देना। संगीत की खोज करने वाले सौंदर्य विज्ञान के विद्वानों ने गमक को बहुत अधिक महत्व दिया है। इनके अनुसार संगीत में भावुकता, रंजकता और आकर्षण उत्पन्न होने का कारण गमक। इसी लाइन को, इसी बात को हम दोबारा सुनेंगे। गंभीरता पूर्वक स्वरों का उच्चारण करना ही गमक कहलाता है। इसकी उत्पत्ति संस्कृत भाषा के गम धातु से हुई है, जिसका अर्थ है चलना, गति देना। संगीत की खोज करने वाले सौंदर्य विज्ञान के विद्वानों ने गमक को बहुत अधिक महत्व दिया है। उनके अनुसार संगीत में भावुकता, रंजकता और कोमलता, आकर्षण उत्पन्न होने का कारण गमक। अर्थात आप संगीत में जो रंजकता है, कोमलता है, भावुकता है, जिस कारण हम संगीत हमें अच्छा लगता है, उस सभी का कारण गमक है, वाइब्रेशन है। प्राचीन ग्रंथों में बताया गया है कि जब किसी एक विशेष स्वर की कंपन के साथ खास तरीके से लाया जाता है, लगाया जाता है, तो उस क्रिया को गमक कहते हैं। गमक से ही कर्ण, मीड, मुर्की, खटका आदि की उत्पत्ति हुई है, जो हम पहले पढ़ चुके हैं। मीड सारंगदेव के पंडित सारंगदेव ने गमक के विषय में बताया है कि स्वरों का वह कंपन जिसे सुनकर, स्वरों का वह कंपन जिसे सुनकर मन का रंजन हो उसे हो सके, उसे ही गमक कहा जाता है। जो अभी मैंने श्लोक पढ़ा था, स्वरस्य कंपो गमक स्रोत्र है चितम सुखाव है, ये संगीत रत्नाकर का ही है जो पंडित सारंगदेव द्वारा लिखा गया है। इसका भावार्थ है, इसका अर्थात है श्लोक का वह स्वरों का वह कंपन जिसे सुनकर जिसे सुनकर मन का रंजन हो सके, मन का रंजन हो सके, उसे ही गमक कहा जाता है। गमक का भारतीय संगीत में विशेष महत्व है। इसके प्रयोग से गमक या वादक, गायक या वादक अपने संगीत को बहुत ही आकर्षक और मधुर बना सकता है। प्राचीन समय में गमक के पंद्रह प्रकार माने गए हैं, यानी कि वाइब्रेशन के पंद्रह प्रकार हैं। क्या कौन कौन से, ध्यान से सुनिएगा। कंपित, सफूरित, आहत, आंदोलित, प्लावित, उल्लसित, त्रिभिन्न, त्रिप, वली, हिम्पित, लीन, मुद्रित, करुला, नामित और मिश्रित। ये गमक के पंद्रह प्रकार हैं। गमक अर्थात संगीत में जो भी आकर्षण है, भावुकता है, रंजकता है, संगीत में जो आकर्षण उत्पन्न होता है, अट्रैक्शन आता है, बार बार सुनने की इच्छा जागृत होती है, उसी का कारण क्या है? उसका कारण क्या है? गमक है। जैसे एक सिंपल तरीका आपको बताता हूं वाइब्रेशन का। मान लीजिए आपने सरगम का उच्चारण किया, सिंपल उच्चारण क्या किया? सा, रे, ग, म, पा, धा, नी, सा। इसमें कोई आकर्षण नहीं है, ये सिंपल है, साधारण है, इसमें कोई वाइब्रेशन का प्रयोग नहीं किया। लेकिन प्रॉपर उच्चारण जो संगीत का है सरगम का, वो मैं आपको करके दिखाता हूँ, जिससे आकर्षण उत्पन्न होता है, जिसे बार बार सुनने की इच्छा जागृत होती है और इसमें इसमें वाइब्रेशन अधिक होते हैं। गमक के गमक युक्त सरगम आपको सुना रहा हूं। बिना गमक के स्वर भी अधूरा होता है, नीरस होता है। उच्चारण देखिएगा। <coughs> सा सा रे ग म प ध नी सा। अब आपको मैं हारमोनियम के साथ करवा के दिखाता हूँ, हल्का हल्का देखिएगा।
सा सा रे ग म प ध नी सा सा नी ध प म ग रे सा। सा रे ग रे ग म ग म प म प ध प ध नी ध नी सा सा नी ध नी ध प ध प म प म ग म ग रे ग नी सा।
इस तरह से इस तरह से इस तरह से सरगम का उच्चारण किया जाता है, जिससे आकर्षण उत्पन्न होता है वाइब्रेशन के द्वारा। इसके पंद्रह प्रकार हैं। अगला जो हमारा टॉपिक है, वो है ग्राम किसे कहते हैं। अगला क्या है? ग्राम किसे कहते हैं। ग्राम शब्द एक समूहवाची शब्द है। ग्राम शब्द एक समूहवाची शब्द है, जिसका जिसका प्रकार परिवार, जिस प्रकार परिवार के लोग परिवार में, जिस जिस प्रकार परिवार के लोग परिवार में लोग एक एक साथ मिलजुल कर रहते हैं, जिस प्रकार परिवार में लोग एक साथ मिलजुल कर रहते हैं तथा एक दूसरे की मर्यादा की रक्षा करते हैं, मर्यादा की रक्षा करते हैं, अपना एक दूसरे का मान सम्मान, एक दूसरे की प्रतिष्ठा का ध्यान रखते हैं और एक दूसरे को आश्रय प्रदान करते हैं। शब्द क्या है? आश्रय, सहारा, आश्रय प्रदान करते हैं। उसी प्रकार वादी संवादी स्वरों का वह समूह जिसमें श्रुतियां व्यवस्थित हो, व्यवस्थित रूप से हो, स्थित हो तथा जो मूर्छनाओं का आश्रय हो, उसे ही ग्राम कहते हैं। दोबारा फिर सुनिए शुरू से। ग्राम शब्द एक समूहवाची शब्द है। जिस प्रकार परिवार में लोग एक साथ मिलजुल कर रहते हैं तथा एक दूसरे की मर्यादा की रक्षा करते हैं और एक दूसरे को आश्रय प्रदान करते हैं, उसी प्रकार वादी संवादी स्वरों का वह समूह जिसमें श्रुतियां व्यवस्थित रूप से हो, स्थित हो तथा जो मूर्छनाओं का आश्रय हो, उसे ही ग्राम कहते हैं। ग्राम से ही मूर्छना की उत्पत्ति होती है, ग्राम से ही मूर्छना की उत्पत्ति होती है। श्रुति से स्वर और स्वर से ग्राम की रचना हुई है। हिंदुस्तानी संगीत में तीन प्रकार के ग्राम माने गए हैं। तीन ही ग्राम है, षडज ग्राम, मध्यम ग्राम और गंधार ग्राम। पहला है षडज ग्राम। षडज यानी सा। षडज ग्राम की उत्पत्ति सा स्वर से होती है, सा ही इसका मूल स्वर है। यह ग्राम आधुनिक, यह ग्राम आधुनिक काफी थाट के समान है, यानी कि आधुनिक काल का जो काफी थाट है उसी के समान यह थाट माना गया है। अब ध्यान दीजिएगा, ग्राम में, इस ग्राम में सा रे गा मा पा धा नी निम्न श्रुतियों पर स्थापित है। ग्राम को आप श्रुति स्वर स्थापना भी कह सकते हैं। इसका दूसरा नाम क्या है? श्रुति स्वर स्थापना। यानी कि हमारे हृदय स्थान पर बाईस नाड़ियां हैं, उस बाईस नाड़ियों को जो ध्वनि अलग अलग सुना देती है उन्हें श्रुति की संज्ञा दी गई है, जो प्लस वन में आप पढ़ चुके हैं। ये बाईस श्रुतियां हमारी मानी गई, एक से लेकर बाईस श्रुतियां। इन एक से लेकर बाईस श्रुतियों में कौन कौन सी श्रुतियां चुनी गई जिनपे स्वर स्थापित है? सा रे गा मा पा धा नी स्थापित है। तो षडज ग्राम की श्रुति स्वर स्थापना, श्रुति व्यवस्था या स्वर व्यवस्था इस प्रकार है। चौथे स्वर पर सा, चार सात नौ तेरह सत्रह बीस बाईस, चार सात नौ चार सात नौ तेरह सत्रह बीस बाईस। इसका मतलब यह है सा चौथी श्रुति पे सा, सातवीं श्रुति पे रे, नौवीं श्रुति पे गा, तेरहवीं श्रुति पे मा, सत्रहवीं श्रुति पे पा, बीसवीं श्रुति पे धा और बाईसवीं श्रुति पे नी। ये षड्ज ग्राम की श्रुति स्वर स्थापना है। चार, सात, नौ, तेरह, सत्रह, बीस, बाईस। अगला जो ग्राम है, वह है मध्यम ग्राम। यह ग्राम माँ स्वर से आरंभ होता है। इसका मूल स्वर भी माँ ही है। इस ग्राम की उत्पत्ति षड्ज ग्राम के पंचम स्वर की एक श्रुति कम कर देने पर, कर देने से होती है। ध्यान दीजिएगा, समझाने के लिए मैं आपको बता देता हूँ। ये जो श्रुति है सत्रहवीं, इसमें से एक श्रुति कम करें, कर देंगे तो सत्रह की जगह सोलह आ जाएगा। तो षड्ज ग्राम क्या बना? सॉरी, मध्यम ग्राम क्या बना? चार, सात, नौ, तेरह, सोलह, बीस, बाईस। ये बना रूल के हिसाब से। सत्रह में से एक कम किया, सोलह हो गया। तो मध्यम ग्राम क्या हुआ? चार, सात, नौ, तेरह, सत्रह, बीस, बाईस। लेकिन कंडीशन देखिएगा, दोबारा सुनिए। यह ग्राम माँ स्वर से आरंभ होता है। कंडीशन क्या है? माँ स्वर से आरंभ होता है। इसका मूल स्वर भी माँ ही है। इस इस ग्राम की उत्पत्ति षड्ज ग्राम के पंचम स्वर की एक श्रुति कम कर देने से होती है। स्वर सत्रहवीं श्रुति पर आधारित है, उसे सोलहवीं श्रुति पर श्रुति पर कर दिया जाएगा, कर दिया जाता है। यह ग्राम आधुनिक खमास थाट के समान है। हमारा आधुनिक जो खमास थाट है, भातखंड जिन बना रखे हैं, खमास थाट इसमें नी कोमल होती है, उसके समान है। इस ग्राम इस ग्राम में सा, रे, गा, मा, पा, धा, नी इन श्रुतियों पर स्थापित होंगे, क्योंकि देखिए पहली कंडीशन क्या थी, इसका आरंभ भी महास्वर से होगा तो तेरहवीं श्रुति से लिया जाएगा, क्योंकि तेरह श्रुति पे माँ है तो तेरह, सोलह, बीस, बाईस, चार, सात, नौ, इस तरह से लिखा जाएगा। तेरह, सोलह, बीस, बाईस, चार, सात, नौ, चार, सात, नौ, इस तरह से षड्ज ग्राम लिखा जाएगा। अगला जो ग्राम है लास्ट तीसरा, वो है गंधार ग्राम। गांधार ग्राम या गंधार ग्राम बोलते हैं। इस इस ग्राम का प्रचलन प्राचीन काल में ही समाप्त हो गया था। ऐसा माना जाता है कि यह ग्राम स्वर्लोक चला गया था, इसलिए इस ग्राम के विषय में ज़्यादा जानकारी प्राप्त नहीं है। कुछ लोगों का मानना है कि प्राचीन काल में निषाद ग्राम प्रचलन में था, यह निषाद ग्राम प्रचलन में थे, निषाद ग्राम था, लेकिन इसे गंधर्व जाति के लोगों के लोगों ने अपना लिया, इसलिए इस ग्राम का नाम गांधार ग्राम पड़ा। गंधर्व लोक के बारे में आपको बता देता हूँ। गंधर्व लोग वो होते हैं जो स्वर्ग लोक में महाराजा इंद्रदेव के दरबार में या स्वर्ग लोक के जो संगीतकार होते हैं, जो वहाँ के गायन वादन करने वाले होते हैं, अप्सराएं होती, गंधर्व होते, ऋषि होते हैं, मुनि होते हैं, जो वहाँ पर गायन वादन करते हैं, उन्हें गंधर्व कहते हैं। जैसे नारद जी भी गंधर्व की श्रेणी में आते हैं, महर्षि नारद, तमरू ऋषि थे, तो ये गंधर्व होते हैं, तो जो स्वर्ग में गायन वादन करते हैं। लेकिन गंधर्व जाति के लोगों ने अपना निषाद ग्राम को अपना लिया, इसलिए इस ग्राम का नाम गंधर्व ग्राम पड़ गया।
प्राचीन काल में गंधार ग्राम लुप्त होने के, के कारण मध्य ग्राम से मध्य मध्य काल में केवल दो ही ग्राम प्रचलन में थे, षडज और मध्यम ग्राम। और आधुनिक काल में केवल षडज ग्राम का ही प्रचलन है। यानी कि आधुनिक काल में जो भी गायन वादन होता है वो षडज ग्राम से ही होता है, चार सात नौ तेरह सत्रह बीस बाईस से। आधुनिक श्रुति स्थापना वैसे अलग है, वो आपको फिर बताएँगे। ग्राम हमारे तीन थे, षडज ग्राम, मध्यम ग्राम और गंधार ग्राम, जो लुप्त हो गया। गंधर्वों द्वारा इसका प्रयोग किया गया तो इसे अपने साथ स्वर्ग लोग ले गए, उसके बाद इसका शास्त्रों में कोई विवरण नहीं मिलता। तो ये था आपका गंधार ग्राम जो लुप्त हो गया था, ऐसा कहा जाता है। रामायण में, महाभारत में और भी अनेक पौराणिक कथाओं में इन गंधर्वों का का ज़िक्र आता है। एक दोहा मैं आपको सुना देता हूँ, जो बाबा तुलसीदास जी रामायण या जब भी कभी गाते थे या कभी प्रवचन करते थे उसमें ज़रूर दोहा बोलते थे, देव दनुज नर नाग खग प्रेत पितृ गंधर्व वदन वंदनव रजनी चर किनर कृपा करो मिली सरो। यानी कि वो सभी ब्रह्मांड में जितने जीव जंतु उन सभी की पूजा करते थे। <coughs> आधुनिक साइंस इस बात को नहीं मानती कि गंधर्व लोग होते थे, स्वर्ग से कोई आता या जाता था, लेकिन हमारे पौराणिक शास्त्रों में हज़ारों साल पहले हमारे ऋषि मुनियों ने लिखा है कि देवी देवता भी हमारी धरती पर जब भगवान श्री राम का जन्म हुआ, सीता स्वयंवर हुआ, राजा युधिष्ठिर ने अश्वमेध यज्ञ किया तो स्वर्ग लोक से भी संगीतकार देवी देवता यहाँ पे आए हैं, उन्होंने गायन वादन किया है। तो उसी संदर्भ में ये गांधार ग्राम भी आता है कि हमारे पृथ्वी पर निषाद ग्राम था, तो निषाद ग्राम का प्रयोग गंधर्व लोगों ने किया और अपने शास्त्रों में ले गए, और उसके बाद में शास्त्रों में इसका कोई विवरण नहीं मिलता और मध्य काल में ही गंधार ग्राम समाप्त हो गया था।